Hi beautiful soul family friends, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए और इस प्यारी सी फैमिली का हिस्सा बनने के लिए। चाहे आप एक ही दिन के लिए क्यों ना आए हों, लेकिन आप इस फैमिली का आज हिस्सा हैं अगर आप इस रीडिंग तक पहुँचे हैं तो। तो आज हम बहुत स्पेशल रीडिंग करने वाले हैं और वो भी फुल मून की, जो फोर्टीन्थ को है। और ये फुल मून कुछ मिराकुलस करने वाला है। और इसके बाद जैसे you know ऐसे समझ में आ रहा है जैसे नो रिटर्निंग बैक, यानी आप जिस दलदल से निकल चुके हैं और जिन चीज़ों को आप पीछे छोड़ चुके हैं, अब वहाँ वापस जाने का सवाल ही नहीं, अब सिर्फ आगे ही बढ़ना है। और बहुत आपके सामने हर चीज़ बहुत क्रिस्टल क्लियर होगी, बहुत क्लैरिटी मिलेगी। और कहते हैं ना कि जिसे ईश्वर का रूप समझ में आ जाए तो उसे इस मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड से फिर एक वैराग्य सा हो जाता है, वो डिटैच हो जाता है हर चीज़ से, क्योंकि उसे इतनी क्लैरिटी मिल जाती है। तो अब ईश्वर के बंदों को वो क्लैरिटी मिलने वाली है फ्रेंड्स, और जब वो क्लैरिटी मिल जाएगी तो आपका इस धरती से एक डिटैचमेंट सा हो जाएगा, you know आप डिटैच हो जाएंगे हर उस चीज़ से जो आपको ईश्वर से दूर रखती है और आपको लगता है कि ये आपकी ज़िंदगी में अब ज़रूरी नहीं है। तो हम अब उस you know दौर पर पहुंच गए हैं अपने uh, ज़िंदगी के। बहुत सारे मेरे व्यूअर्स जो आज इस रीडिंग को देख रहे हैं, आप वहाँ पहुंच चुके हैं जहाँ से आप वापस नहीं आने वाले, बस अब आप आगे ही बढ़ते जाएंगे और ईश्वर के और करीब होते जाएंगे, क्योंकि अब वो मिराकुलस जो पॉइंट है आपकी ज़िंदगी में वो आने वाला है जो आपको, आपका जो यकीन है ईश्वर पर उसे एंडोर्स कर देगा। तो इस मैसेज को हम कुछ कार्ड से और क्लैरिफाई करते हैं और थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं। वाओ, आप देखिए फर्स्ट कार्ड जो आया है वो यही बता रहा है कि कुछ आपकी डेस्टिनी कुछ ऐसा रोल प्ले करेगी। और ये जैसे लग रहा है मानो आपको कुछ चीज़ें जो आपके सिर्फ ख्वाबों में थी या बिल्कुल भी क्लैरिटी नहीं थी, you know जैसे आप बस ड्रीम करते थे उन चीज़ों के बारे में, तो वो अब जो है आपके फ्रूविजन में आ रहा है, यानी आप रियलिटी में अब उसको आप मैनिफेस्ट होते हुए देखेंगे। और ये यूनियन का कार्ड है friends, fated meeting number seven, angel number seven. ये जैसे आपको अपने उस डिवाइन प्यार का रूप दिखाएगा। अब जैसे गॉड बहुत लोग ये कहते हैं कि हमें डिवाइन लव चाहिए और इसके लिए आपको खुद डिवाइन बनना पड़ता है। तो अब वो वक्त है जो भी डिवाइन बन चुके हैं और जिन्होंने भी ईश्वर को अपने अंदर महसूस कर लिया है, तो आप यूँ समझ लीजिए कि ईश्वर किसी ना किसी रूप में आपके रियलिटी में मैनिफेस्ट होने वाले हैं और आप इंडिविजुअल लेवल पर अब इनको महसूस करेंगे और बस यहाँ से वापस जाने का कोई रास्ता नहीं है। अब बस आगे, अब आप बस जैसे आगे ही बढ़ते जाएंगे। और अगर आ, कुछ अनप्लेजेंट मोमेंट्स आपके पीछे छूट गए हैं और आप अगर ऐसा फील करते हैं कि कहीं वही दोबारा ना हो जाए, you know, आपको अगर डर लगता है, आपको अपना दिल खोलने के लिए डर लगता है या किसी से मिलने के लिए डर लगता है, या हो सकता है कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस रहे हों कि आपने बहुत इंतज़ार किया हो किसी का और आपको लग रहा है कि दोबारा से कहीं ऐसा ना हो कि मुझे फिर से उसी जगह पर पहुंचा दिया जाए जहां पर मुझे इंतज़ार करना पड़े या मुझे कोई सेटबैक देखना पड़े, तो यहाँ पर डिवाइन आपको एश्योरेंस दे रहे हैं कि आप वापस नहीं जाने वाले। तो ये जैसे एक पोर्टल खुल रहा है, बहुत बड़ा पोर्टल, ये एट एट का पोर्टल भी जो आ रहा है फ्रेंड्स, ये बहुत मायने रखेगा हम सब के लिए। और इस पोर्टल से आप आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ से अब पीछे आने का सवाल ही नहीं। तो जो भी डिवाइन को महसूस कर चुके हैं उनकी लाइफ में डिवाइन लव मैनिफेस्ट हो रहा है। वाह, ब्यूटीफुल। और कार्ड से हम और थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं। एक और नंबर सेवन का कार्ड आया है friends, and it's the card of balance. तो जो भी डिसबैलेंस था आपकी लाइफ में, जहाँ कहीं भी किसी का पलड़ा भारी था और कोई कुछ दे ही नहीं रहा था, तो अब वो बैलेंस हो रहा है। तो जैसे एक जजमेंट का कार्ड हो सकता है ये, एक जैसे जजमेंट आ रही है, you know, जैसे कर्मा, जो भी आपने कर्मा किया है, अगर आपने अच्छा कर्म किया है, आपने अपने अंदर you know divine को स्थान दिया है और आप खुद एक डिवाइन सोल बन गए हैं, तो आपकी पूरी ज़िंदगी जैसे बैलेंस में आ रही है और आप इस बैलेंस को अब लिटरली देखेंगे अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि ईश्वर की प्रेजेंस को अब आप फील करने वाले हैं। और अपनी लाइफ में आप कुछ मिराकुलस, इस तरह के कुछ ना कुछ आपकी ज़िंदगी में कोई मिराकुलस इवेंट होगा जिससे आपको यकीन हो जाएगा कि ईश्वर आपके साथ हैं। और ये जो बैलेंस आ रहा है आपकी लाइफ में, ये आपको बहुत you know जैसे क्लैरिटी देगा, आपकी ज़िंदगी में क्लैरिटी देगा, आपकी ज़िंदगी में आपको हाँ, एक मिनट, थोड़ा सा मैं ये कार्ड को और थोड़ा सा स्टडी करना चाहती हूँ।
बहुत, एक तो बहुत समय के बाद ये बैलेंस आ रहा है फ्रेंड्स, जैसे ये डोर ही बहुत समय के बाद खुला है और, और ये डोर से एक बार निकल गए तो बस फिर वापस आने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि ये बैलेंस रिस्टोर करने के लिए ही आप जैसे इस दरवाजे के खुलने का इंतज़ार कर रहे थे। एक बार फिर से फेट का कार्ड आया है, यानी ये जैसे आपकी डेस्टिनी है, तो अब आपकी डेस्टिनी रोल प्ले करेगी फ्रेंड्स। ये बैलेंस रिस्टोर हो रहा है और जिसके लिए आप डेस्टिन्ड हैं, you know, जिसके लिए इतना कुछ, इतना ड्रामा आपकी लाइफ में हुआ, इतने कार्मिक लेसन से आप गुजरे और इतनी चीज़ों को आपने सीखा, तो वो अब सारे बैलेंस में आ रहे हैं, आपको जजमेंट मिल रहा है। और ये जैसे आपकी जो ज़िंदगी है, आप ये देख सकते हो इस कार्ड में, you know, एक जैसे ट्रांसफॉर्म्ड बटरफ्लाई बन चुकी है, एक फेरी बन चुकी है ये लड़की, और कुछ इसी तरह से आप ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं। और एक बार वो ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, जैसे अगर एक कुकून से निकलकर एक कैटरपिलर बटरफ्लाई बन गया, तो उसके बाद बटरफ्लाई दोबारा से कैटरपिलर नहीं बनता है। तो इस वक्त जो भी मेरे फ्रेंड्स आप लोग आगे बढ़ रहे हैं और इस मैजिक को जब आप एक बार अपनी ज़िंदगी में देख लेंगे, जो कि बहुत जल्द आप देखेंगे, अगर आप इस रीडिंग तक पहुँचे हैं तो मैं यही इंटेंशन सेट करती हूँ कि जिसके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैसेज वहाँ तक पहुँचे और अब कोई रिटर्न नहीं होने वाला। तो अब आप एसेंड कर रहे हैं, अब आप आगे बढ़ रहे हैं, ईश्वर के और करीब जा रहे हैं। और एक बार फिर इस कार्ड में हमारे पास सेवन नंबर की प्रेजेंस दिखाई दे रही है। तो ये नंबर हालांकि नंबर सेवनटीन का कार्ड है, लेकिन फिर भी सेवन नंबर यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। तो वाह, यहाँ पर ईश्वर आपको वो लीप ऑफ फेथ लेने के लिए बोल रहे हैं फ्रेंड्स। आप कुछ ऐसा कर गुजर जाएंगे जो आपने पहले कभी ना किया हो, और सिर्फ फेथ पर। इस बार आप जो है ना कुछ किसी कैलकुलेशन में नहीं जाने वाले, कोई लॉजिक में नहीं जाने वाले, क्योंकि ऐसा कुछ मिराकुलस होने वाला है जिससे आपका फेथ जो है गॉड पर बिल्कुल एंडोर्स हो जाएगा और आपको और किसी प्रूफ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप कुछ ऐसा कर गुजर जाएंगे कि खुद को भी हैरान कर देंगे। और इस बार ईश्वर जो कह रहे हैं, इस बार आपको कोई डर नहीं होगा क्योंकि आपका हाथ स्वयं डिवाइन ने पकड़ा हुआ है। तो आप यूं समझ लो कि बस आप वो लीप ऑफ फेथ ले रहे हैं अननोन टेरिटरी में, आपको कुछ नहीं पता आगे का रास्ता क्या है, लेकिन आपका फेथ जो है वो अनशेकेबल होने वाला है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल तैयार रहिए इसके लिए, क्योंकि आप आगे बढ़ रहे हैं, अननोन में आगे बढ़ रहे हैं।
आपको, आपके पास कोई रोड मैप नहीं है, आपके पास कोई डेस्टिनेशन नहीं है यहाँ जाने के लिए, लेकिन जिसने ईश्वर के साकार रूप के दर्शन कर लिए हो उन्हें कोई रोड मैप की ज़रूरत नहीं पड़ती है और वो बिल्कुल बस आंखें बंद करके वो आगे बढ़ जाते हैं उस लाइट की तरफ जो आपको खींच रही है अपनी ओर। वाह, बहुत ब्यूटीफुल मैसेज है इस फुल मून का। मैं और थोड़े कार्ड्स निकालना चाहूंगी। ब्यूटीफुल कार्ड आया है और यहाँ पे हमें फुल मून भी नज़र आ रहा है और मैस्कुलिन एनर्जी नज़र आ रही है, यानी पावर। तो आपको एक्स्ट्रा पावर दी जा रही है। तो बहुत लोगों के साथ, बहुत सारे मेरे व्यूअर्स के साथ you know, एक मैस्कुलिन एनर्जी भी आकर जुड़ रही है और काफ़ी सारे लोग जैसे खुद ही एक लीडर के रोल में आ रहे हैं और आपको जैसे डिवाइन खुद पुश कर रहे हैं कि आप में वो पावर है, आप लीड कर सकते हैं, आप आगे बढ़िए, आप ज़्यादा सोचिए मत और अपने आप को कमज़ोर मत समझिए। तो ये बहुत ब्यूटीफुल ट्रांसफॉर्मेशनल टाइम है फ्रेंड्स। आप एक अलग ही शक्ति को इस वक्त महसूस करेंगे और लिटरली जैसे यहाँ पर uh, जिनके लिए ये फेटेड कनेक्शन है, एक रोमांटिक कनेक्शन कहूँगी, ये डिवाइन कनेक्शन कहूँगी मैं, तो यहाँ पर जो है मैस्कुलिन पावर भी स्टेप अप कर रही है और आपके साथ आकर जुड़ रही है। और यहाँ पर, और या फिर आपके खुद के अंदर की ये मैस्कुलिन पावर है जो you know अब पूरे बैलेंस में आ रही है और आप खुद अपनी पावर को फील करने वाले हैं, आप खुद लीडरशिप रोल में आने वाले हैं। तो इस वक्त जो भी आप करेंगे आप पूरे फेथ के साथ करिए और पूरी पावर के साथ करिए, कोई डाउट्स के साथ मत करिए। और चाहे आपको रास्ता अननोन लग रहा हो, चाहे आपको आगे कुछ ना नज़र आ रहा हो, लेकिन आप अपनी पावर को क्लेम करिए और आगे बढ़ जाइए। एक बार फिर सेवन नंबर का कार्ड आया है फ्रेंड्स, forty three, four plus three seven. और देखिए कौन सा कार्ड है, द अनएक्सपेक्टेड। और इस डेक में इसे मैं ट्विन फ्लेम कार्ड कहती हूँ। और कुछ ऐसा एक्सपेक्ट करिए जो आपने कभी सोचा नहीं था। तो अनएक्सपेक्टेड का मतलब ही यही है जिसे आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो हमें शुरू से जैसे ये मैसेज मिल रहा है कि कुछ मिराकुलस होने वाला है, कुछ ऐसा पोर्टल, कुछ ऐसा गेटवे आपके लिए खुल रहा है जहां से आप अब वापस नहीं आएंगे बल्कि और ईश्वर के करीब होते चले जाएंगे। और बहुत सारे इंडिकेशंस यहाँ पर आ रहे हैं कि बैलेंस में आ रहे हैं, आपके जो अंदर के भी masculine and feminine energy balance में आ रही है। और अगर कोई आपके पार्टनर हैं तो वो अपनी पूरी पावर में आ रहे हैं। अगर पहले वो वीक थे या कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे थे तो अब वो डिसीजन ले पाएंगे और आपके साथ आकर जुड़ेंगे।
और ये देखिए हमारा final card, the world, completion, joy. You know, आप एक अबंडेंस, एक सक्सेस की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और जैसे आपकी पूरी जर्नी कंप्लीशन की तरफ है। जो भी कार्मिक लेसन्स थे वो पूरे हो चुके हैं और होने की कगार पर है बहुतों के लिए, और जैसे पूरे वर्ल्ड, पूरी दुनिया आपकी बदल जाएगी। तो कुछ ऐसा मिराकुलस इवेंट या कुछ ऐसी क्लैरिटी आपको मिलने वाली है जिससे आपकी जो पूरी दुनिया बदल सकती है। तो आ, हो सकता है कि आप एक नए लेवल की कॉन्शियसनेस को अपने अंदर फील करने वाले हैं। आप खुद अपने अंदर एक बहुत बड़ा चेंज, एक बहुत बड़ा बदलाव देखेंगे। बहुत सारे मेरे व्यूअर्स, आप अपने अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव देखेंगे और बहुत सारे लोगों के लिए जो है बाहर की ज़िंदगी भी बदल रही है। जिन्होंने अपने अंदर ये बदलाव को ऑलरेडी महसूस कर लिया है तो अब वो चेंजेस को बाहर भी महसूस करने वाले हैं। और मैंने एक लास्ट मैसेज जो है SAI BABA डेक से निकाला है और आप खुद देखिए, आ, ये सेलिब्रेशंस का कार्ड है और बॉटम ऑफ द डेक में हमारे पास है डिवाइन टाइमिंग। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल अगर आप किसी भी चीज़ के लिए इस वक्त एंग्शियस हैं, अपने you know धैर्य को खो रहे हैं या आप बहुत डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो यहाँ पर आपको बहुत क्लियर इंडिकेशन है कि सेलिब्रेशन का टाइम आ गया है, गुड न्यूज़। तो जो भी, जो भी मेरी इस एनर्जी के साथ कनेक्ट कर रहे हैं आज, तो आप ये समझ लीजिए कि आप कुछ ऐसा फॉर्म देखने वाले हैं ईश्वर का, कोई इस रूप में आपके पास कुछ ऐसी क्लैरिटी आएगी जिससे आपके लिए सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। और बस डिवाइन टाइमिंग का वेट करिए। तो सिर्फ टाइम की, टाइम की बात है फ्रेंड्स, और ये न्यूज़ आप तक पहुँच रही है और आपकी दुनिया बदलने वाली है। तो बहुत बहुत ब्लेसिंग्स और more more love and light from Sonia.